दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ एक French horror thriller movie जिसका नाम है the house of voices. इस मूवी का ओरिजिनल नाम है Saint ange और ये मूवी 2004 में रिलीज़ हुई थी। दोस्तों, मूवी में हमें इंसान के दिमाग, ट्रॉमा और स्ट्रेस को दिखाया गया है, पर यह सब कुछ स्पिरिट्स के साथ होता है। मूवी बहुत ज़्यादा सस्पेंसफुल है और आईएमडीबी ने इसे 5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग्स दी है और इस मूवी को 79% गूगल यूज़र्स ने भी लाइक किया है। आप लोग अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और बेल आइकन को दबाना मत भूलना, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम the house of voices movie को समझते हुए इसके बारे में कुछ बात करने जा रहे हैं। और अब हम इसी के साथ चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी शुरू होती है और हमें एक अनाथ आलय को दिखाया जाता है जिसका नाम है Saint ange. हम लोग देखते हैं एक छोटे लड़के को जो अपनी दोस्त के साथ बाथरूम में जाता है। उस अनाथालय का बाथरूम हद से ज़्यादा बड़ा होता है, पर पानी किसी भी टंकी में नहीं आता। टॉयलेट करने के बाद वो दोनों लोग वापस जा रहे होते हैं, पर बाहर निकलते ही बाथरूम की टंकियां अपने आप चल जाती हैं। वो लड़का वापस टंकी बंद करने के लिए अंदर जाता है, पर फिर उसे सुनाई देती है कुछ आवाज़ें जो एक बड़े से शीशे के पीछे से आ रही थी। वो लड़का सिंक पे चढ़कर चेक करता है, पर तभी उसका पैर फिसल जाता है और नीचे गिरने पे उसकी गर्दन टूट जाती है और वो मारा जाता है। सीन जाता है कुछ दिन आगे और हम मिलते हैं मैडम फ्रैनकार्ड से, जो Saint ange की मालकिन है। मैडम फ्रैनकार्ड आना नाम की एक लड़की को बस स्टॉप से लेने आई थी और आना Saint ange की नई हाउसकीपर है। आना और मैडम अब Saint ange में वापस पहुंचते हैं, जहां पे हम लोग देखते हैं कि Saint ange को खाली कराया जा रहा है। आना अब थोड़ा आगे बढ़ती है और वो मिलती है हेलेनका से, जो आना की तरह ही Saint ange की एक हाउसकीपर है। इसके बाद आना के सामने वो छोटी लड़की आती है जो आना को देखकर भाग जाती है और आना मैडम फ्रैनकार्ड को बच्चे की मौत के बारे में भी बात करता हुआ सुन लेती है। हमें पता चलता है कि Saint ange के सारे अनाथ बच्चों को उनके अडॉप्टेड घर भेजा जा रहा है और अब Saint ange में कोई भी नहीं रहेगा, क्योंकि एक बच्चा मिस्टीरियस तरीके से मारा गया है। आना अब बच्चों को जाता हुआ देखती है और जब वो जा रहे होते हैं तो वो छोटी लड़की आना के पास आती है और वो लड़की आना को डरावने बच्चों से बच के रहने के लिए बोलती है। सभी लोग अब Saint ange को छोड़ देते हैं और उस बड़ी सी मेंशन में बचते हैं आना, हेलेनका और एक तीसरी लड़की जिसके बारे में हमें थोड़ी देर में पता चलेगा। आना अब अपने कमरे में जाती है और वो अपने पेट से पट्टी को उतारती है और हमें पता चलता है कि आना प्रेग्नेंट है। और दोस्तों, इस मूवी की शूटिंग के वक्त जो ये एक्ट्रेस थी वो सच में प्रेग्नेंट थी, जिससे एक्ट्रेस को बहुत ज़्यादा दिक्कतें हुई थी। खैर, आना अपनी pregnancy को किसी वजह से छुपा रही थी और वो सारा सामान भी छुपा देती है और फिर तभी उसे ऊपर के फ्लोर से आवाज़ें आती हैं। आना अब ऊपर चेक करने जाती है और उसे मिलती है Judith, जो घर में वो तीसरी बची हुई लड़की है।
हमें पता चलता है कि Judith भी एक अनाथ बच्ची है जो 10 साल से Saint ange में ही रह रही है क्योंकि उसकी दिमागी हालत खराब है। Judith के साथ क्या हुआ था यह हमें आगे पता चलेगा, पर जो Judith है वो पागल होने की वजह से Saint ange को नहीं छोड़ सकती। अब कुछ दिन तक सब कुछ ठीक रहता है और Anna और हेलेन का मैंशन और Judith का अच्छे से ख्याल रखते हैं। हम इस बीच में हेलेन का को कुछ अजीब गोलियां Judith को देता हुआ देखते हैं और फिर एक रात को Anna को एक डरावना सपना आता है जिसमें बहुत सारी आत्माएं Anna का सर शीशे में मार देती है। अब अगले दिन Anna जब सफाई कर रही होती है तो उसे मिलती है Judith की बनाई हुई ड्राइंग्स और Judith ने बहुत अजीब पेंटिंग्स बना रखी थी। Anna अब थोड़ी स्ट्रेस्ड हो जाती है और हम देखते हैं कि उसकी मेंटल स्टेट बिल्कुल भी ठीक नहीं है। Anna की नाक से अचानक ही खून निकलने लगता है और वो बेहोश हो जाती है। इसके बाद Judith और हेलेन का Anna को उठा के बेड पे लिटा देते हैं और Anna पागलों की तरह बिहेव करने लगती है, जिससे Anna के चोट भी लग जाती है। थोड़ी देर बाद Anna शांत होती है और हेलेन का उसका इलाज करती है और ऑब्वियसली अब सबको पता चल जाता है कि Anna प्रेग्नेंट है। हेलेनका को Anna के शरीर पे पिटाई के निशान भी दिखाई देते हैं और इसके बाद Anna रोने लगती है और हमें पता चलता है कि Anna का कुछ टाइम पहले गैंग रेप हुआ था और ये pregnancy उसी का नतीजा है। इसके बाद हेलेनका Anna की मदद करने का वादा करती है और सब कुछ ठीक हो जाता है। Anna अब खुल के रहने लगती है और उसकी लाइफ में से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस कम हो जाता है। अब एक दिन पास के जंगल में Anna को एक पुरानी जगह मिलती है। वहाँ पे बहुत सारे लकड़ी के डब्बे होते हैं और Anna को उस जगह पे छानाबीनी करते हुए कुछ पुराने बच्चों की फाइल्स मिलती हैं। उसी टाइम पे मैडम फ्रैनकार्ड वहाँ पे आ जाती है और वो Anna को चेतावनी देती है और मना करती है इस जगह पे घूमने के लिए। हमें पता चलता है कि मैडम Saint ange में सब कुछ चेक करने के लिए आई थी और वो इस सीन में Anna से बहुत ज़्यादा रूडली बात करती है। मैडम के इशारों से Anna समझ जाती है कि मैडम जानती है उसकी pregnancy के बारे में। Anna इसके बाद जाती है सीधा हेलेनका के पास और वो उस पर इल्ज़ाम लगाती है कि उसने मैडम को सब कुछ बता दिया है, पर हेलेनका बोलती है कि उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया और असल में Anna को देखकर ही सबको पता चल रहा है कि वो प्रेग्नेंट है। Anna अब गुस्से में अंदर जाती है और वो अपने पेट में घूसा मार लेती है क्योंकि उसे वैसे भी ये बच्चा नहीं चाहिए था। इसके बाद Anna स्टेथोस्कोप से खुद को चेक करती है, पर बच्चे की धड़कन अभी भी चल रही थी, जिससे Anna को गुस्सा आता है। अब उस रात को Anna जाती है Judith के पास और वो Judith को बताती है उन बच्चों की फाइल्स के बारे में जो उसे आज सुबह मिली थी। Judith उस टाइम में नींद में थी और वो डरावने बच्चों के बारे में कुछ अजीब बातें बोल रही थी और Anna Judith से नींद में ही उन डरावने बच्चों के बारे में और ज़्यादा पूछती है।
Judith बताती है कि वो डरावने बच्चे बिग बाथरूम से आते हैं और अब आना बिग बाथरूम में जाके चेक करती है और अब आना को लग रहा था कि Saint ange में कुछ बड़ी मिस्ट्री छुपी हुई है। खैर, कंफ्यूजन दूर करने के लिए मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि आना अपनी पर्सनल प्रॉब्लम से भागने के लिए फोकस कर रही है Saint ange की मिस्ट्री पे, पर असल में आना धीरे-धीरे पागल हो रही है और कैसे ये हमें मूवी के एंड तक समझ आ जाएगा। आना को बिग बाथरूम में एक दीवार के पीछे बहुत सारी पाइप्स मिलती हैं और अचानक ही पाइप्स के अंदर से एक बॉल बाहर गिरती है, जिससे आना को पता चलता है कि ये पाइप्स ऊपर के फ्लोर से जुड़ी हुई है। आना अब ऊपर के फ्लोर पे जाती है और वो उसी सेम दीवार में ठोका ठाकी करने लगती है और उसे मिल जाती है वो सीक्रेट जगह जहाँ से बॉल गिरी थी। उस जगह पे आना को एक पुराना बक्सा भी मिलता है और उस बक्से के अंदर आना को पुराने बच्चों की फोटोज मिलती है और कुछ कागजात के साथ आना को ये पता चलता है कि जो बच्चे वर्ल्ड वार टू के दौरान Saint ange में आए थे उनका क्या हुआ ये किसी को भी नहीं पता। और आना इसलिए भी कंफ्यूज हो जाती है क्योंकि Judith भी वर्ल्ड वार टू के टाइम से ही Saint ange में रह रही है। अब नेक्स्ट डे आना को एक पल के लिए ऐसा लगता है कि Judith हॉलवे में खेल रही है, पर अगले ही पल वो Judith और हेलेनका को बाहर गार्डन में देखती है, जिससे आना डर जाती है। आना अब उन आवाज़ों का पीछा करती है और वो एक रेलिंग तक पहुंच जाती है। वो रेलिंग अचानक ही बहुत तेज हिलने लगती है और उसका एक टुकड़ा टूट के नीचे गिर जाता है। आना को बच्चों की हंसने की आवाज़ आने लगती है और वो डर के छुप जाती है, पर उसे ये यकीन हो जाता है कि Saint ange में कुछ ना कुछ बहुत बुरा हुआ था। हेलेनका अब आना के पास उसे संभालने के लिए आती है, पर आना हेलेनका से मिसिंग बच्चों के बारे में पूछने लगती है। हेलेनका आना को बोलती है साफ-साफ कि इस घर में कोई भी मिस्ट्री नहीं छुपी, तो वो अपना टाइम ज़ाया ना करे। पर अब आना का दिमाग पूरी तरीके से मिस्ट्री में डूब चुका था। अब उस रात को Judith रोते हुए हेलेनका के पास आती है और बोलती है कि उसे अपने बिल्ली के बच्चे नहीं मिल रहे। Judith को यहाँ पे आना संभालने के लिए आती है और हमें पता चलता है कि Judith कुछ बिल्ली के बच्चों को घर के बाहर पाल रही थी। आना और Judith अब साथ में बाहर जाते हैं बिल्ली के बच्चों को ढूंढने के लिए, पर उन दोनों को बच्चे कहीं भी नहीं मिलते। अब जब वो दोनों वापस आ रहे होते हैं तो वो दोनों देखते हैं हेलेनका को, जो स्विमिंग पूल में से एक बैग को बाहर निकालती है और उस बैग में होते हैं मरे हुए बिल्ली के बच्चे। Judith बच्चों को देखकर रोने लगती है और हेलेनका पे मर्डर का इल्ज़ाम लगाती है, पर हेलेनका बोलती है कि उसने बिल्लियों को नहीं मारा। अब ऑब्वियसली हेलेनका पे Judith यकीन नहीं करती और आना उसे संभालती है। अब नेक्स्ट सीन में आना और Judith बिल्लियों को एक प्रॉपर रिचुअल के साथ दफन कर देते हैं और इस सीन में आना Judith को दवाई खाने से मना करती है। आना Judith को समझाती है कि वो पागल नहीं है और Saint ange के लोगों ने उसे दवाइयाँ खिलाकर पागल कर रखा है और असल में Saint ange के लोग हत्यारे हैं और Judith के साथ जो बच्चे पढ़ते थे उन बच्चों को Saint ange वालों ने ही मारा है।
Judith आना पे यकीन आसानी से कर लेती है और वो उसका साथ देने के लिए भी मान जाती है। इसके बाद आना और Judith वापस चले जाते हैं और डिनर के वक्त हेलेनका Judith को दवाई खाने को देती है। Judith हेलेनका के सामने दवाई खाने का नाटक करती है और हेलेनका के जाते ही Judith दवाई को मुंह से निकाल के आना को दे देती है। ऐसे ही कुछ दिन निकल जाते हैं और दवाई ना खाने की वजह से Judith सच में अच्छा फील करने लगती है, जिससे आना को और ज़्यादा यकीन हो जाता है कि जो वो सोच रही है वो बिल्कुल सच है। अब एक रात को आना नहा के Judith के साथ बैठ जाती है और Judith अब बताती है कि उसे कुछ बातें याद आई हैं। Judith बोलती है कि उसे एक जगह याद आई है जहाँ पे वो अपने दोस्तों के साथ खेलती थी। लाइट्स अब फ्लिकर होने लगती है और आना Judith को दिमाग पे जोर देने के लिए बोलती है। Judith काफ़ी देर तक सोचती है और अचानक ही उसे याद आता है कि उसके दोस्त बिग बाथरूम में कहीं पे छुपे हुए हैं। आना और Judith अब तुरंत ही बिग बाथरूम में जाते हैं, जहाँ पे आना टाइल्स को उखाड़कर दीवार में खुदाई करने लगती है और उसे लग रहा था कि बच्चों को मार के दीवार में दफन किया गया है। आना काफ़ी देर तक खुदाई करती रहती है और इन द एंड वो पहुंचती है एक खाली जगह पे। आना Judith से टॉर्च मांगती है, पर Judith बाथरूम के बड़े से शीशे के अंदर देख रही थी। आना अब दीवार को छोड़कर शीशे की तरफ जाती है और उसे शीशे पे बहुत सारे बच्चों के हाथों के निशान दिखाई देते हैं। आना चौंक जाती है और तभी बाथरूम का गेट बंद हो जाता है और एक बच्चे की आत्मा आना को डरा के गिरा देती है। आना अब उठ के खड़ी होती है और फिर वो एक टॉर्च को शीशे में मारती है। शीशा टूट जाता है और हम लोग देखते हैं कि शीशे के पीछे एक पूरी की पूरी हिडन डॉर्मेंट्री छुपी हुई है। अब तभी हेलेनका बाथरूम के बाहर आ जाती है और दरवाज़ा खोलने की कोशिश करने लगती है। आना तुरंत ही एक कपड़ा अपने हाथ पे लपेटती है और डॉर्मेंट्री के अंदर घुसने के लिए कांच को साफ करने लगती है और Judith डर के मारे छुप जाती है। हेलेनका बाथरूम में घुस जाती है और आना डॉर्मेंट्री में एंटर करने ही वाली थी। आना को दो बच्चे दिखाई देते हैं डॉर्मेंट्री के अंदर, पर तभी हेलेनका आना को पकड़ लेती है और हेलेनका आना को रोकने में अपनी पूरी जान लगा देती है और हेलेनका बोलती है कि अगर आना दूसरी तरफ चली गई तो वो वापस इस तरफ नहीं आ पाएगी और आना को रोकने के लिए हेलेनका उसे मार के बेहोश कर देती है। हेलेनका अब शावर में ले जाती है आना को और उस पर पानी डालकर उसे होश में लाती है। होश में आते ही आना हेलेनका से चिल्ला के पूछती है कि आखिर बच्चे कहाँ गए और हेलेनका बोलती है कि सारे बच्चे वर्ल्ड वार टू के हमले में मारे गए थे सिवाय Judith के। हेलेनका आना को शांत करने की कोशिश करती है, पर तभी Judith वहां पे आ जाती है और हेलेनका के सर पे मार के उसे बेहोश कर देती है। अब नेक्स्ट सीन में आना और Judith दोनों ही उस डॉर्मेंट्री के अंदर घुसते हैं। वो दोनों उस खंडर जगह को एक्सप्लोर करते करते अलग-अलग हो जाते हैं और Judith को मिलता है एक टेडी बियर। Judith उस सड़े हुए टेडी बियर को पकड़कर रोने लगती है और उसे समझ में आ जाता है कि असल में जिन बच्चों को वो आना के साथ ढूंढ रही है वो मर चुके हैं।
दूसरी तरफ आना को एक बच्चों वाला एलिवेटर मिलता है, पर इससे पहले आना उसमें बैठ पाती Judith उसे रोकने के लिए आ जाती है। Judith आना को बोलती है कि इस जगह पे कुछ भी नहीं है, पर जब आना नहीं मानती तो Judith एलिवेटर में चढ़कर बोलती है कि ये एलिवेटर खराब है। Judith अब आना को अपने साथ वापस ले जाने लगती है, पर आना अचानक ही Judith को धक्का देकर भागती है। वो जाके एलिवेटर में बैठकर दरवाज़ा बंद कर लेती है और Judith आना को नीचे जाने से मना करती है, पर आना जानती थी कि बच्चों का एलिवेटर तभी काम करता है जब दरवाज़ा बंद होता है, और फिर आना एलिवेटर से नीचे चली जाती है। आना अब जब एलिवेटर से बाहर निकलती है तो उसके होश उड़ जाते हैं, क्योंकि पूरी डॉर्मेट्री एकदम नई चमक धमक हो गई थी और आना को हर जगह उस डॉर्मेट्री में नई चीज़ें दिखाई दे रही थी। आना उस डॉर्मेट्री में अब आगे बढ़ती है पर उसे डर भी लग रहा था क्योंकि वो डॉर्मेट्री हद से ज़्यादा बड़ी थी। और फिर आना एक जगह बैठ के परेशान होने लगती है और फिर अचानक ही ऊपर जाने का रास्ता भी बंद हो जाता है। आना बुरी तरीके से डर जाती है और उसे लगता है कि कोई इसकी तरफ आ रहा है और इसलिए वो एक कमरे में खुद को लॉक कर लेती है, पर वो कमरा असल में बच्चों के बाथ टब से भरा हुआ था। अब उसी टाइम पे आना का डिलीवरी टाइम आ जाता है और अचानक ही बहुत सारी बच्चों की आत्माएं बाथ टब से जागकर खड़ी हो जाती है। सारी आत्माएं आना को ही घूरने लगती है और आना डर के मारे उस जगह से बाहर चली जाती है। आना को अब कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे, पर तभी हॉलवे की दूसरी तरफ से सारी की सारी आत्माएं उसकी तरफ बढ़ती हैं। आना अब उन आत्माओं के सामने जाके बैठ जाती है और वो आत्माएं आना को चारों ओर से घेर लेती हैं। आत्माएं आना को जमीन पे लिटाकर आना की डिलीवरी में मदद करती है और आना भी समझ जाती है कि आत्माएं उसकी मदद करने के लिए आई है और सीन कट हो जाता है। सीन यहाँ से अगले दिन पे जाता है जहाँ पे मैडम फ्रैनकार्ड और एक आदमी उसी अबैंडन्ड डॉर्मेट्री में पहुंचते हैं और वो डॉर्मेट्री असल में बिल्कुल खंडर थी। उन दोनों को वहां पे आना मिलती है जिसकी सांसें नहीं चल रही थी और उसका बच्चा भी मर चुका था। मैडम अब उस आदमी को बोलती है लाश को वहीं पे छोड़ने के लिए और वो दोनों आना की लाश को वहीं पे छोड़कर चले जाते हैं। और इस बात से ये साबित हो जाता है कि मैडम ने अपने अनाथालय को बचाने के चक्कर में वर्ल्ड वार टू वाले बच्चों की मौत को छुपा दिया था। अब नेक्स्ट सीन में हेलेन का मैडम को बोलती है कि आना की दिमागी हालत ठीक नहीं थी और हमें ये भी पता चलता है कि आना ने ही बिल्लियों के बच्चों को मारा था और इसका मतलब आना सच में पागल हो गई थी और इसलिए ही बच्चों की आत्माएं आना को अपने साथ ले गईं। मूवी के लास्ट सीन में हेलेन का और Judith भी Saint ange को छोड़ देती हैं, पर Judith एक बार वापस अंदर आती है अपनी एक पेंटिंग लेने के लिए। फिर से वापस जाने पे Judith को आना की आवाज़ सुनाई देती है और आवाज़ का पीछा करते करते Judith आना के कमरे तक पहुंचती है।
Judith को आना के कमरे में सारी की सारी आत्माएं बैठी हुई दिखाई देती है, जिनमें आना और उसका बच्चा भी शामिल था। हम लोग समझ जाते हैं कि आना ने खुद को आत्माओं के हवाले कर दिया है और अब वो हमेशा हमेशा के लिए आत्माओं के साथ Saint ange में ही रहेगी। अब तभी मैडम आकर Judith को वहां से ले जाती है और इसी सीन के साथ मूवी खत्म हो जाती है। तो ये थी explanation the house of voices movie की, और मुझे आशा है कि आप सभी को ये मूवी समझ आ गई होगी और मेरी वीडियो पसंद आई होगी। ये मूवी देखनी है तो मेरा Telegram ज्वाइन करना होगा। मैंने recently the tale of princess Kaguya movie को Telegram channel पे अपलोड किया है और वो मूवी एक मस्ट वॉच है। अब क्योंकि वो एक फेरी टेल मूवी है तो उसकी एक्सप्लेनेशन मैं अपने चैनल पे नहीं डालने वाला, पर उस मूवी को आप मेरे Telegram चैनल पे जरूर देख लीजिएगा क्योंकि मैं उसकी एक सॉन्ग वीडियो अपने म्यूजिक चैनल पे जल्द ही डालने वाला हूँ। और अगर आपने अभी तक मेरे म्यूजिक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप उसे अभी जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि इसमें आपको बिल्कुल डिफरेंट कंटेंट मिलने वाला है। आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मेरे Facebook page का लिंक, इंस्टा का लिंक, Snapchat का लिंक, सारे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है, तो अगर आप लोग मेरे से जुड़ना चाहते हो तो मेरे को वहाँ पे फॉलो जरूर कर लेना। वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा सपोर्ट जरूर करना क्योंकि इसी से हमें काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। और अब मैं आप लोगों से मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।